कर्ण रोग में यह सबसे भयंकर रोग है। इसमें कान से मवाद बहने लगती है। रोग कान के भीतर भाग में होता है, लेकिन लक्षण बाहरी भाग यानी कान पर प्रकट होते हैं। इस रोग से बच्चे बहुत परेशान होते हैं। कान के दर्द के कारण वे अपने हाथों से कान को स्पर्श करने का प्रयत्न करते हैं और फिर स्पर्श करते ही रोने लगते हैं। कान कैसे बह रहा है आपको मालूम करना चाहिए किसी डॉक्टर को दिखाकर। यह ज्ञात करें कि भीतर कोई फुंसी तो नहीं है। कान का बहुत कुछ बाहर से ही पता लग जाता है। कर्ण परीक्षण यंत्र से देखने पर भीतर के सूजन या फुंसी घाव का स्पष्ट पता लग सकता है। लेकिन कई बार कानों को नियमित सफाई नहीं होने पर स्तनपान के समय दूध के कान में जाते रहने से फुंसी बार बार पकने व फूटने लगती है। ऐसी स्थिति में प्रायः बचपन से कान का बहना आरंभ हो जाता है। कान का बहना दूसरे कारण भी हो सकते हैं। जो बच्चे बचपन में खांसी जुकाम से अधिक पीड़ित रहते हैं, उनको भी कर्ण स्राव हो जाता है। अतः ऐसी स्थिति में किसी कान के डॉक्टर के पास दिखवाना चाहिए। आज मैं बताऊंगा घर से आयुर्वेदिक उपचार। सर्वप्रथम कान साफ करने के लिए नीम के पत्ते पानी में उबालकर छानकर कुनकुने पानी से कान को धोएं। फिर सींक में रुई लगाकर भीतर से पोंछकर अच्छी तरह से साफ कर ले। ताज़ा एलोवेरा का पौधा को आग पर पकाकर रस को छान ले, किसी बोतल में रख कर बंद कर दे और सुबह तीन तीन बूंद डालें। इसके बाद शाम के सोते समय प्याज को आग में डालकर गर्म कर ले। प्याज का रस कूट छान कर निकाल ले और दो दो बूंद हर दिन लगातार डालने से कान का बहना बंद हो जाता है और कान के दर्द में रामबाण काम करता है प्याज का रस। धन्यवाद। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करें एंड सब्सक्राइब।